So welcome back everyone, my name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस, जहाँ पे स्टडी करने वाले कि कल के दिन that is on Wednesday Nifty plus bank Nifty में क्या ट्रेड प्लान हो सकता है, डिटेल में डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ थोड़ा आज का मार्केट भी डिस्कशन करने का यहाँ पे कोशिश करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं हर बार की तरह bank Nifty in daily time frame यहाँ पे क्या दिख रहा है हमें। इन डेली टाइम फ्रेम में हमने bank nifty में ऑब्जर्व किया था कि last candle was a shooting star candle, right. अब देखो आज का कैंडल मार्केट ने गैप ओपनिंग दिया और ओवरऑल एक मार्केट ने सेलिंग सेंटीमेंट बनाया। मगर अगर आप कैंडल को ध्यान से देखो, कैंडल एक बियरिश कैंडल बना रहा है। तो आइडियली जब ये एक पैटर्न कंफर्मेशन होता है, जब ये पैटर्न फॉर्मेशन होता है तो मार्केट में एक बियरिश ट्रेंड हमें देखने को मिलता है। आप अगर यहाँ देखो एक शूटिंग स्टार मिला था, नेक्स्ट एक रेड कलर कैंडल मिला, अगेन एक शूटिंग स्टार, नेक्स्ट एक रेड कलर कैंडल। बट यहाँ पे हमने क्या स्टडी किया था कि अगर इसका लो ब्रेक होता है then only we can get up till this momentum. तो एग्जैक्टली नेक्स्ट दिन में मार्केट ने मूव कर दिया था। तो सेम एनालिसिस यहाँ भी होगा। अगर हमने देखा कल के दिन में मार्केट 49,050 लेवल या एग्जैक्टली 49,000 को डाउन साइड में ब्रेक करता है, chances are there market almost 400 to 500 point down side momentum कर सकता है। तो अगर यहाँ पे सपोर्ट ना ले तो मार्केट डायरेक्ट यहाँ तक का मोमेंटम कर सकता है, that is around 48,250 level, मतलब ऑलमोस्ट 600 टू 700 पॉइंट का मोमेंटम एक्सपेक्टेड है। अब not in a single day, एक दो दिन के अंदर मार्केट यहाँ तक आ सकता है, ठीक है, अगर इसका लो ब्रेक हुआ तो फाइन। चलो अब एक बार देख लेते हैं कि 15 मिनट टाइम फ्रेम में आज के दिन मार्केट ने कैसा तहलका मचाया और हम कल क्या यहाँ पे अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। देखो अगर आज के दिन में मार्केट में देखें स्लाइटली गैप अप, अब ये जो यहाँ पे प्रीवियसली एक सपोर्ट था, यस यहाँ पे रेजिस्टेंस से सपोर्ट था, मार्केट ने इसी को रेजिस्टेंस बनाया और कंटिन्यू यहाँ से फॉल दिया, राइट। अब देखो प्रीवियस डे का जो लो था और हमने यहाँ पे जो लेवल बनाया था 49,500, मार्केट किसी भी लेवल को मार्केट ने ब्रेक किया ही नहीं। तो एज अ ऑप्शन सेलर आपको मोस्ट पॉसिबल चांस अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिला होगा, क्योंकि आज भी हमने लाइव मार्केट में भी option selling किया था और हमने ऑलरेडी वीकली का option selling भी कर रखा है, दोनों में हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है। तो चलो अब वापस यहाँ पे एनालिसिस में आते हैं। यहाँ पे हर बार की तरह तीन ओपनिंग यहाँ मार्केट में होता है। क्लोजिंग बहुत इंटरेस्टिंग है, 49,060 मतलब 49,050 के आसपास मार्केट ने क्लोजिंग दिया है। यहाँ से अगर मार्केट डायरेक्ट 450 पॉइंट में गैप ओपनिंग होता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे जो नहीं होना चाहिए, अगर यहाँ होता है तो अगेन एक बेरिश सेंटीमेंट हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि एक्सपायरी है। एक्सपायरी दिन में यहाँ पे सुबह सुबह जो रेजिस्टेंस क्रिएशन होता है बहुत स्ट्रांग होता है। bank nifty में एक्सपायरी है, most possible bank Nifty expiry एक बार देख लेते हैं। निफ्टी से bank Nifty ट्वेंटी नाइन्थ, आज 28 है, हाँ एकदम कंफर्म। मैं यहाँ पे option chain स्टडी कर रहा हूँ, उससे पहले एक बार हम मेन एनालिसिस यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। bank nifty में आते हैं तो चांसेस आर ह्यूज कि मार्केट अगर यहाँ पे गैप ओपनिंग होता है तो सेलिंग का प्रेशर बहुत ज़्यादा मिलता है, राइट। आपको बस सुबह सुबह ये चेक करना है कि 49,500 के आसपास अगर मार्केट ओपन हो रहा है, फर्स्ट 15 मिनट कैंडल अगर कोई रेड कलर कैंडल बनाता है, अगर उसका लो ब्रेकआउट होता है, ठीक है, हम एक बीरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। साथ ही साथ आपको डेटा वाइज भी चेक करना है कि यहाँ पे 49,500 के आसपास वहाँ पे call writers are bigger than put writers और नॉट. ऑलरेडी देखो, ऑलरेडी है, कॉल राइटर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है 49,500 में, तो definitely it will work as a resistance level. तो कल आपको और भी देखना है कि इंट्राडे जो ओआई रहता है मार्केट में वो ज़्यादा है कि नहीं कॉल साइड में, अगर वो होता है तो बहुत अच्छा सेलिंग अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये तो हो गया गैप अप का सीन। अब देखते हैं कि सर देखो ज़्यादा गैप ओपनिंग हुआ नहीं, मार्केट ऑलमोस्ट 250 पॉइंट मतलब कहीं ना कहीं यहाँ ओपन हो गया। देखो अगर यहाँ ओपन होता है तो चांसेस आर देयर मार्केट यहाँ पे ट्रैप हो सकता है। तो एग्जैक्टली ये लेवल है 49,300। अगर मार्केट यहाँ ओपन होने के बाद धीरे धीरे अपने ऊपर कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी देता है तो we can get a bullish momentum, क्योंकि अगर देखो यहाँ पे मार्केट ट्रैपिंग भी कर रहा है, यहाँ पे सेलर को भी ट्रैप कर रहा है, अगर देखो यहाँ पे एक ट्रायंगल पैटर्न फॉर्मेशन भी हो रहा है, तो आइडियली जब इस टाइप का फॉर्मेशन होता है अप ट्रेंड के बाद मार्केट बहुत अच्छा बुलिश मोमेंटम भी देता है। तो अभी तक मैं यहाँ पे बियरिश तब तक नहीं जाऊंगा जब तक 49,000 ब्रेक ना हो, जब तक मार्केट इसके ऊपर है तब तक ये बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, बट स्लो एंड स्टडी जाना चाहिए, ऐसे नहीं कि सीधा गैप अप के ओपनिंग के बाद। अब ये एक अनइवन ओपनिंग अगर यहाँ पे ओपन होता है तो मार्केट सेलिंग के लिए ही आने का चांसेस ज़्यादा रहता है, ठीक है। तो ये देख लिया हमने ऑलमोस्ट स्लाइट गैप अप और ह्यूज गैप अप का। अब देखते हैं कि सर अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है तो, अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है एकदम सिंपल है, जो जस्ट अभी मैंने बनाया, हम वेट करेंगे 49,300 के ऊपर मार्केट सस्टेन करे तब भी बुलिश अपॉर्चुनिटी, और एल्स अगर मार्केट नीचे की तरफ 49,000 ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास है, 49,000 के नीचे सस्टेन करता है तब हम Bearish अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। ओपन टारगेट आपका रहेगा मिनिमम आपका जो रिस्क टू रिवॉर्ड रहने वाला है that will be one is to one. Fine, ये हो गया साइडवेज का। अब देखते हैं कि सर अगर मार्केट ने गैप डाउन ओपन दे दिया, देखो गैप डाउन ओपनिंग के लिए आपको सपोर्ट देखना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मार्केट एकदम ओपन ही हो रहा है 48,700, that means 300 point gap down. अगर यहाँ ओपन होता है चांसेस आर ह्यूज कि यहाँ से एक छोटा सा बाइंग आ जाए, ठीक है, चांसेस आर देयर. तो यहाँ तक का मोमेंटम एक्सपेक्टेड है। फिर शायद से मार्केट थोड़ा सा पुल बैक ले, फिर यहाँ पे अपसाइड मोमेंटम शुरू कर दे, ये पॉसिबिलिटी हो सकता है। मतलब मैं इस टाइप का सिनेरियो देख रहा हूँ कि अगर मार्केट ऊपर जाता है फिर थोड़ा पुल बैक, फिर थोड़ा अपसाइड, ठीक है, ऐसे मोमेंटम देने का पॉसिबिलिटी रहेगा अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, ठीक है। गैप डाउन के बाद आपको फर्स्ट 15 मिनट का कैंडल देखना है, जब तक उसका लो ब्रेकआउट ना हो तब तक हमें कोई सेलिंग अपॉर्चुनिटी नहीं देखना है यहाँ पे, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। अब क्विकली एक बार bank nifty तो हो गया, एक बार निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी जाने से पहले अगर आपने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया, अभी कभी लाइक करो, जिससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिले, हर बार आपकी तरह ऐसा वीडियो बनाता रहूँ। फाइन, चलो अब एक बार निफ्टी देख लेते हैं। निफ्टी यहाँ पे क्या कर रहा है। निफ्टी अगर ध्यान से देखें, this was a shooting star candle, fine, एक रेड कलर कैंडल बनाया, फाइन। हमने नॉर्मली हमको आइडिया क्या है, जब भी इनका लो ब्रेक होता है मार्केट में अच्छा खासा मोमेंटम होता है। आज के दिन ब्रेक करने की कोशिश की एकदम डे एंड के आसपास, बट क्लोज नहीं कर पाया इसके नीचे, बट कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर एक्टिव है, तो चांसेस आर देयर कि नेक्स्ट कैंडल अगर इसका अगर लो ब्रेक होता है तो फिर 22,780 मतलब 22,800 लेवल अचीव हो सकता है डाउन साइड में। और अगर ये लेवल ब्रेक हुआ तो मार्केट ऑलमोस्ट 22,500 तक का मोमेंटम डाउन साइड में कर सकता है। ये डेली टाइम फ्रेम एनालिसिस है, ठीक है। तो उसके लिए वेट करना पड़ेगा कि अगला कैंडल क्लोजिंग कैसा देता है, ठीक है। अब आते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम। यहाँ पे हमारा एनालिसिस क्या बता रहा है, देखो 15 मिनट टाइम फ्रेम में मुझे एक नेगेटिव पैटर्न देखने को मिल रहा है। अगर आप इस 30 मिनट में भी देखोगे, 30 मिनट में भी है, 15 मिनट में भी है। क्या नेगेटिव पैटर्न है, अगर आपको ध्यान से दिख रहा है, मैं नहीं बना रहा, आप लोग कमेंट में बताओ ये कौन सा पैटर्न फॉर्मेशन है, इसका नाम क्या है और कितने चांसेस हैं कि यहाँ पे सक्सेसफुल हो सकता है। फाइन, चलो अब ये एक नेगेटिव पैटर्न है, नाम मैं नहीं बताऊंगा, नाम आप लोग कमेंट बताना, जिनको नहीं पता है आप लोग जरूर कमेंट चेक कर लेना, ठीक है। तो एज पर दिस पैटर्न जब इसने अपना सपोर्ट के नीचे क्लोजिंग दे दिया है, there is a higher possibility कि और यहाँ पे फॉल आ सकता है, बट डिपेंड करता है कि कल का ओपनिंग कहाँ हो रहा है। देखो एक छोटा सा ट्रेंड लाइन मुझे यहाँ पे दिख रहा है। फॉर एग्जाम्पल मार्केट ओपन होता है सीधा 23,000 के आसपास, मतलब 150 पॉइंट के गैप अप मार्केट ने दे दिया, जस्ट लाइक आज का मार्केट। अगर यहाँ ओपन होता है तो there will be highest scenario, market फिर सेलिंग के लिए आ जाए, ये अपना ट्रेंड कंटिन्यू कर देगा। बट अगर मार्केट स्लाइट गैप ओपनिंग होता है, फॉर एग्जांपल 22,920, 930 के आसपास, यहाँ पे मार्केट में थोड़ा इनडिसिसिव चलेगा। हमें बस वेट करना है कि प्रॉपरली 22,950 के अगर ऊपर मार्केट सस्टेन करता है 950 के ऊपर, तब हम कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं अप टिल 23,000। उसके बाद नेक्स्ट टारगेट होगा 2350, 23,050 लेवल ऑलमोस्ट यहाँ पे कहीं पे, यहाँ तक का मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर मार्केट स्लो एंड स्टडी गया तो, ठीक है। अब ये तो हो गया स्लाइट गैप अप। अब देखते हैं कि सर अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन हो गया, ये रेंज है 22,880 और अपसाइड में है 22,950 का लेवल, ठीक है। अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है, टोटल वेट एंड वॉच करना है जब तक मार्केट प्रॉपरली 960 के ऊपर सस्टेन ना करे और तब तक नो बुलिश अपॉर्चुनिटी। अगर मार्केट प्रॉपरली 860 के नीचे, 22,860 के नीचे अगर मार्केट सस्टेन करता है तो हम एक Bearish अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं for bigger target, more than one is to one का आपको टारगेट यहाँ पे देखने को मिल सकता है, ठीक है। आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। ये तो था साइडवेज का। अब देखते हैं कि सर अगर गैप डाउन ओपन हो गया तो देखो, अगर गैप डाउन ओपन होता है, ध्यान से समझना, अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है दैट मीन्स इस पैटर्न का जो काम है वो अचीव हो गया। चांसेस आर देयर यहाँ से सीधा बाइंग आ जाए, क्योंकि एक सपोर्ट लेवल है, यहाँ भी एक सपोर्ट लेवल है, तो चांसेस आर देयर यहाँ से सीधा बाइंग आ जाए, तो आपको इस लेवल के आसपास एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। But depending on price action plus data, अगर आपको दोनों चेक करना है, अगर दोनों मैच करता है तभी जाके कोई हम यहाँ पे बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करेंगे। आई होप आज के वीडियो में आपको कुछ लर्निंग मिला होगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you very much.